Hello guys, welcome back to our channel. We are back with a new word called despite. In English it means without being affected by the thing mentioned, यानी इसका हिंदी मतलब है के बावजूद। अभी उदाहरण में और अच्छे से समझते हैं। Despite the bad weather we enjoyed ourselves, यानी खराब मौसम के बावजूद हमने आनंद लिया। यानी बैड वेदर होने से भी उनको कोई फर्क नहीं पड़ा, वो अच्छी तरह से एंजॉय किए। इसका हिंदी मतलब होता है के बावजूद। इसी के साथ मिलते हैं एक नई वीडियो नए शब्द और इसके अर्थ के साथ। ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।